Welcome to Momin Jahangir Academy. Students, आज के लेक्चर में ये maths puzzle है। स्टूडेंट्स, maths puzzle को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक Momin Jahangir Academy को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो सबसे पहले तो Momin Jahangir Academy को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं अपने maths puzzle की जानिब। स्टूडेंट्स, इस maths puzzle में हमें ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह देखना है कि कौन सी वैल्यू आएगी। स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल वे है, इसको फाइंड आउट करने का हिंट हमें इन दोनों से इजीली मिल सकता है। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं वो कौन सा हिंट है। स्टूडेंट्स, नंबर फर्स्टली हमें देखना है कि ये 15 किस तरह से आया है। स्टूडेंट्स, ये 15 नंबर फर्स्टली इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया गया है, फाइव सिक्स थर्टी। नाउ इस 30 को इस 2 पे डिवाइड किया गया है, so 30 divided by 2 is equal to this one 15। Got it students? अब स्टूडेंट्स यहाँ भी बिल्कुल इसी तरह का लॉजिक यूज़ हुआ है। नंबर फर्स्टली इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन की गई है, सो टू एट ज़ा सिक्सटीन। Now 16 को डिवाइड किया गया है इस 4 पे। 16 divided by 4 is equal to this one 4। Got it students? अब तो स्टूडेंट्स आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि यहाँ हमें किस तरह से इस वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो ऑब्वियसली स्टूडेंट्स इसी तरह का लॉजिक यहाँ भी यूज़ करते हुए नंबर फर्स्टली हमें इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना है। सो सेवन फोर ज़ ट्वेंटी एट। Now 28 पे डिवाइड करना है इस 14 को। So 28 divided by 14 is equal to 2। तो ये स्टूडेंट्स हमारा आंसर है 2। तो ये था स्टूडेंट्स आज का maths puzzle. I hope कि आपको अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। स्टूडेंट्स, अगर आपको किसी भी पॉइंट में कोई प्रॉब्लम हुई तो आप ज़रूर कमेंट में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।